Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं bandhan bank और येस बैंक के बारे में। सो गाइस, bandhan bank और येस बैंक में अगर देखा जाए तो बड़े धमाके की तैयारी यहाँ पर चल रही है। दोनों ही शेयर्स में बड़ा धमाका हो सकता है और bandhan bank तो काफ़ी टाइम से अच्छे रिटर्न्स दे रहा है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो कल ही हमने इस पर एक वीडियो बनाया था और मैंने क्लियरली कहा था कि स्टॉक अच्छे रिटर्न्स देने के लिए रेडी हैं, क्या आप रेडी हो गाइस? बिल्कुल यहाँ पर मैंने कल के वीडियो में ये चीज़ कही थी और आज शेयर ने तगड़े रिटर्न्स दिए। बट कल के दिन के लेवल्स क्या हो सकते हैं, यहाँ पर निफ्टी बैंक निफ्टी आज थोड़े वीक दिखे, बट यहाँ पर बैंकिंग शेयर्स में bandhan bank और येस बैंक ऊपर जाते हुए नजर आए। सो गाइस, यहाँ पर दोनों स्टॉक्स में काफ़ी कुछ हो सकता है, यहाँ पर अच्छे रिटर्न्स बन सकते हैं, बट थोड़ा लेवल का ध्यान रखना होगा। आप अगर लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट कर रहे हो तो बिल्कुल थोड़ा वेट करो, बिल्कुल एक बड़ा धमाका हो सकता है। तो दोनों ही शेयर को लेकर काफ़ी कुछ बातें होगी, तो वीडियो को एंड तक देखना। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलते हैं गाइस हमारे first stock Bandhan Bank Limited के ऊपर। So guys, first of all हम बात करेंगे bandhan bank limited के ऊपर और bandhan bank limited में आखिर चल क्या रहा है। यहाँ पर अगर देखा जाए दो सौ अस्सी रुपये पचासी पैसे के लेवल पे स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी और अच्छे रिटर्न्स देखने को हमें मिले हैं इस शेयर में। देखा जाए तो यहाँ पर पाँच रुपये पचासी पैसे तक की एक शानदार बढ़त देखने को मिली है 2.13% के हिसाब से। बिल्कुल पॉजिटिव रिटर्न स्टॉक ने दिए हैं और हम उम्मीद कर रहे हैं कि आने वाले टाइम में भी ऐसे ही रिटर्न ये शेयर दे। और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ पर market cap day by day increase हो रहा है। अभी की करंट की बात करूँ तो 45.24 थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है स्टॉक का। ओपन कहाँ हुआ था ये शेयर, तो ओपन हुआ था स्टॉक 274.80 रुपीज़ के अराउंड। वही अगर देखें 284.30 रुपीज़ के अराउंड इसका हाई भी आपको देखने को मिलेगा। साथ ही 273.20 रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर आपको लो भी देखने को मिलेगा। तो गाइस यहाँ पर हाई इसने तगड़ा लगाया है, ऑलमोस्ट दस रुपये के आसपास स्टॉक ऊपर चले गया था गाइस। बात करें स्टॉक में इसके 52 वीक्स के हाई की, तो 52 वीक्स का हाई यहाँ पर शानदार है। यहाँ पर 52 वीक्स के हाई को देखा जाए 349.55 रुपीज़ के अराउंड इसका 52 वीक्स का हाई है, तीन सौ उनचास का, और दो सौ उनतीस रुपये का यहाँ पर लो भी आपको देखने को मिलेगा। सो गाइस यहाँ पर क्वेश्चन है कि यह क्या है अपने हाई तक जाएगा। तो गाइस कल ही मैंने इस पे वीडियो बनाया था और मैंने कई बड़े टारगेट्स भी दिए थे और मेरे कल के वीडियो का टारगेट था लगभग 700 तक ये स्टॉक जा सकता है एज अ लॉन्ग टर्म के बेसिस पे। तो हाँ गाइस बिल्कुल ही जा सकता है। यहाँ पर आप वॉल्यूम देखो, वॉल्यूम काफ़ी तगड़ा है एज अ लॉन्ग टर्म के बेसिस पे, काफ़ी तगड़ी डिलीवरीज उठाई जा रही है।
बट कल के लिए आप भले ही इसमें नेगेटिव रह लो, but as a long term के बेसिस पे आप इसे इग्नोर नहीं कर सकते। लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न्स देने की एबिलिटी स्टॉक में है। 92 लाख के अराउंड यहाँ पर डिलीवरीज आज उठाई गई है। कल के मुकाबले आज जो डिलीवरीज उठाई गई है वो शानदार है। कल 48 लाख थी, बट जो आज उठाई गई है वो काफ़ी शानदार है, 92 लाख के अराउंड है गाइस, काफ़ी बड़ी बात है। यहाँ पर कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े कहीं ना कहीं आपको नेगेटिव नज़र आएंगे, कुछ पॉजिटिव नज़र आएंगे। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में देखा जाए तो 43% लोग हैं जो यहाँ पर बाय करने के लिए कह रहे हैं। वही अगर देखें 43% लोग ही हैं जो यहाँ पर सेल करने के लिए भी कह रहे हैं और 14% लोग यहाँ पर होल्ड करने के लिए कह रहे हैं। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में कुछ लोग पॉजिटिव है तो कुछ लोग नेगेटिव। लेवल्स सम-, समझोगे तो काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पर क्लियर होगी। तो यहाँ पर नेगेटिव इसलिए हम रह सकते हैं कल के दिन। यहाँ पर अगर देखें तो एक सपोर्ट का इंतज़ार है, सपोर्ट अगर मिलता है तो स्टॉक में एक बड़ा मोमेंटम फिर शिफ्ट हो सकता है। यहाँ पर अगर देखो तो स्टॉक ने इस लेवल को ब्रेक किया है, कहीं ना कहीं इस लेवल को ब्रेक करते ही यहाँ पर डाउन ट्रेंड में शेयर जाना स्टार्ट हो गया। यहाँ पे स्टॉक नीचे आया था, फिर नीचे आया था, फिर नीचे आया, फिर यहाँ से ऊपर की ओर गया था, फिर सपोर्ट लेके ऊपर की ओर गया। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का सीन क्रिएट हुआ है गाइस। यहाँ पर अगर देखा जाए तो कुछ यहाँ पर ब्रेकडाउन आया और फॉल हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर लेवल्स को समझना होगा। कल अगर इन लेवल्स को भी ये ब्रेक कर देता है कल के दिन तो यहाँ पर two hundred and seventy nine rupees के अराउंड आता है। तो two hundred and seventy nine rupees के भी अगर ये ब्रेक कर देता है तो स्टॉक जाएगा कहाँ? यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में गिरावट सीधे इस ट्रेड लाइन तक आने वाली है जो यहाँ पर आपको दिख रही है। बिल्कुल हो सकता है यहाँ तक स्टॉक आ जाए या फिर स्टॉक सीधा इस लेवल पे सपोर्ट लेना है। तो गाइस जहाँ पर भी सपोर्ट लेना आता है बिल्कुल आपको अच्छे रिटर्न्स तो स्टॉक में मिलेंगे ही मिलेंगे। एक बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको bandhan bank में मिलने वाली है। सो गाइस अब बात कर लेते हैं येस बैंक लिमिटेड की। तो येस बैंक लिमिटेड में अगर देखें तो स्टॉक ने काफ़ी दिनों बाद शानदार रिटर्न्स दिए हैं। तेरह रुपये पैंतीस पैसे के अराउंड स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में एक अच्छी बढ़त आई, लगभग बीस पैसे तक की। One point fifty two percent के हिसाब से शेयर ने ग्रोथ आज बताई है। वही अगर देखो मार्केट कैप भी धीरे धीरे इंक्रीज होगा। Thirty three point forty eight thousand crore का मार्केट कैप है। यहाँ पर ओपन हुआ था share thirteen point fifteen rupees के अराउंड, आज थर्टीन पॉइंट सेवेंटी रुपीज़ का टारगेट इसने हिट किया है, हाई इसने हिट किया है। Sixteen point twenty five rupees के अराउंड इसका फिफ्टी टू वीक्स का हाई है। क्या ये अचीव होगा? तो गाइज बिल्कुल इसका आंसर है यस, बिल्कुल अचीव होगा। तो यहाँ पर बीस रुपये का टारगेट हम रख रहे हैं, तो कैसे वो आगे मैं बताऊँगा।
यहाँ पर काफ़ी तगड़ी डिलीवरीज येस बैंक में उठाई गई है, लगभग इलेवन करोड़ के अराउंड यहाँ पर डिलीवरीज उठाई गई, जो काफ़ी बड़ी बात है। कल भी अच्छी डिलीवरीज उठाई गई थी लगभग टेन करोड़ के अराउंड। यहाँ पर वॉल्यूम अगर देखा जाए तो वॉल्यूम के इसमें तो ये बिल्कुल हाई नज़र आ रहा है, बिल्कुल टक्कर देने के लिए रेडी है। तो गाइस बिल्कुल यहाँ पर वॉल्यूम तगड़े हैं। अब बात कर लें अगर इसके कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े, तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े पॉजिटिव हैं। यहाँ पर अगर देखें 90 प्लस लोग यहाँ पर पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं। कैसे? तो यहाँ पर अगर देखा जाएगा इस तो 84 परसेंट लोग यहाँ पर बाय करने के लिए कह रहे हैं येस बैंक में। साथ ही अगर देखा जाए सेवन परसेंट लोग हैं जो स्टॉक में होल्ड करने के लिए कह रहे हैं। इन दोनों को अगर मिला दिया जाए तो लगभग 91 परसेंट लोग यहाँ पर 91 परसेंट लोग यहाँ पर पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं आपको येस बैंक में। तो गाइस बिल्कुल येस बैंक में यहाँ पर लोग पॉजिटिव हैं 91 परसेंट और सिर्फ 9 परसेंट लोग ही है जो यहाँ पर सेल करने के लिए कह रहे हैं। तो यहाँ पर लेवल्स की हम बात कर रहे हैं तो as a short term basis पे लेवल आपका चौदह रुपये सत्तर पैसे का रहना चाहिए, या फिर उससे सोलह रुपये का भी आप रख सकते हो। यहाँ पर अगर देखें तो एक लेवल हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि इसी लेवल के अंदर ये स्टॉक अपसाइड डाउन मोमेंटम कर रहा है, रेजिस्टेंस ले रहा है, सपोर्ट यहाँ से ले रहा है, यहाँ से स्टॉक नीचे आया फिर ऊपर गया, फिर अपसाइड डाउन मोमेंटम इसी के अंदर चल रहा है। यहाँ पर मैंने पहले ही बोला था जब स्टॉक यहाँ पर बारह रुपये बीस पैसे के अराउंड यहाँ पर ट्रेड कर रहा था कि सपोर्ट अगर लेता है तो अच्छे मोमेंटम पॉसिबल है, तो वही मोमेंटम्स आपको देखने को मिल रहे होंगे। तो यहाँ पर कल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट दिन इसके लिए हो सकता है। यहाँ पर बिल्कुल यह ब्रेकआउट का सिनारियो क्रिएट हो रहा है, यहाँ पर रेजिस्टेंस है कि नीचे आया, यहाँ से नीचे आया, तो यहाँ से बिल्कुल ये ब्रेकआउट दे के चौदह रुपये तक जाने की पूरी इसकी कोशिश रहेंगी। As a long term basis पे सोलह बीस रुपये के आसपास टारगेट होगा, यहाँ पर कुछ ही महीनों में अचीव हो सकता है या फिर हो सकता है इसी महीने ये टारगेट अचीव हो जाए। काफ़ी कुछ बातें हो गई है दोनों ही शेयर्स को लेकर। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.